BSN four year degree program with one year internship. जब हमें पता है कि इंटर्नशिप में टोटली स्टूडेंट की प्रैक्टिस होती है तो डिग्री प्रोग्राम फोर इयर्स में उनको हॉस्पिटल में क्यों भेजा जाता है और उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, स्टूडेंट के वर्क की क्या एसओपीज़ होती हैं, हम सब कुछ इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगेगी।
सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देती हूँ कि अगर आप एक अच्छी नर्स बनना चाहती हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी प्रैक्टिस हो। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी आप एक अच्छी नर्स नहीं बन सकती। आपके पास चाहे जितनी एजुकेशन हो, जितना नॉलेज हो, आप एक अच्छी नर्स नहीं बन सकती। इसलिए जैसा कि बीएसएन में है कि आपको जैसे जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं उससे रिलेटेड आपको हॉस्पिटल में भेजा जाता है और आपको ये कहा जाता है कि आप जाकर ये ये प्रैक्टिस करें जो हमने आपको पढ़ाया है, उनकी स्टडी में आपको पढ़ाया है, उसके लिए आपको प्रैक्टिकली जाके देखना है कि आया ऐसा हो रहा है। इसी तरह ही आप एक अच्छी नर्स होने के नाते आप एक अच्छा वर्क अप्लाई कर सकती हैं अपने पेशेंट पर। अगर आपने बीएसएन में एडमिशन ले लिया है तो आपके कुछ मंथ की, सारा साल नहीं बल्कि कुछ मंथ के लिए आपको क्लिनिकल करना पड़ता है, हॉस्पिटल में जाके अपनी प्रैक्टिस करनी पड़ती है ताकि आप अच्छे तरीके से जो आपने स्टडी में आपको पढ़ाया गया आप उसको अप्लाई कर सकें और स्टूडेंट लाइफ से ही आप अपने क्लिनिकल कैरियर स्टार्ट कर सकें। इसलिए Nursing में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है प्रैक्टिस। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होती आप अच्छी नर्स नहीं बन सकती। तो अब हम देख लेते हैं कि Nursing में क्या क्या ज़रूरी है। जैसे कि फ़र्स्ट ईयर में मैं आपको ईयर वाइज बताऊंगी कि क्या क्या होता है। तो फ़र्स्ट ईयर में जैसे कि आपको पता है कि फंडामेंटल ऑफ Nursing होती है। Nursing बेसिक सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाते हैं। Nursing से रिलेटेड तमाम इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि नर्स के बेसिकली वर्क क्या है। सबसे पहले आपको Nursing प्रोसेस आना चाहिए, Nursing डायग्नोज बनाना आना चाहिए, उसकी इंटरवेंशंस क्या है, इसकी वैल्यूएशंस क्या हैं, प्लान्स क्या हैं। तो जब तक आपको Nursing प्लान नहीं बनाना आएंगे आप अपनी Nursing प्रोसेस को अप्लाई नहीं कर सकती। तो सबसे पहले आपको Nursing प्रोसेस पे फोकस करना चाहिए। इसके बाद जो मेन चीज़ है वो आपको क्लिनिकल पे जिस वजह से भेजा जाता है कि आपको वाइटल साइन अच्छे तरीके से अप्लाई करने आ जाएं। ड्यूरिंग फर्स्ट ईयर जो आपको भेजा जाता है सबसे पहले जो फोकस किया जाता है वो है कि वाइटल साइंस आपको अच्छे तरीके से अप्लाई करने आने चाहिए, आपको पेशेंट की काउंसलिंग आना चाहिए, आप उनके साथ कन्वर्सेशन करने का तरीका आना चाहिए। सबसे पहले जो फर्स्ट ईयर में आपकी बेसिक बनाई जाती है वो है कि ड्यूरिंग फर्स्ट ईयर आपको एज अ नर्स जाके कैसे परफॉर्म करना है। स्टार्ट आपका बेसिक चीज़ों से लिया जाता है, जैसा कि है वाइटल साइन। सबसे पहले वाइटल साइंस में हम देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। वाइटल साइंस में हम सबसे पहले टेम्परेचर लेते हैं। एक अच्छी नर्स को उसकी सारे तरीके आने चाहिए कि कैसे अप्लाई करना है, कैसे उसकी सैनिटाइजेशन का ख्याल करना है और कैसे उसको अप्लाई करना है और कैसे टेम्परेचर मार्क करना है। तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
फर्स्ट ईयर में ड्यूरिंग क्लिनिकल मैक्सिमम वन month और फिफ्टीन डेज़ का होता है, जैसा कि पीएनसी के प्रॉस्पेक्टस पर लिखा गया है। मैक्सिमम आपकी वन मंथ के लिए ड्यूटीज़ लगाई जाती हैं, उसके लिए आपका फोकस ही पोर्टफोलियो बनाने के लिए आपका वाइटल साइंस पे। अब मैं आपको बताती हूँ कि पोर्टफोलियो क्या होता है। ड्यूरिंग एग्जाम आपका पोर्टफोलियो देखा जाता है कि आपने किस किस वार्ड में ड्यूटी की और आपने किस तरह के पेशेंट देखे, आपने उनके वाइटल साइन कैसे लिए, आपने उनको कैसे अप्लाई किया, आया कि आपने जो इंटरवेंशंस, जो आपने प्लान बनाए, जो आपने nursing प्रोसेस अपने पेशेंट्स पे अप्लाई किया वो ठीक था या गलत था। तो अब आप अब देख सकते हैं जैसा कि वाइटल साइंस में टेम्परेचर होता है, पल्स होती है, रिस्पायरेशन होती है और इसके अलावा बीपी होता है, ब्लड प्रेशर मेजरमेंट आप कैसे अप्लाई करते हैं और आप उनकी कैसे मेजरमेंट्स लेते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपको चार्ट पे उसको अप्लाई करने का कैसे तरीका होता है, आप अपने पेशेंट के साथ कैसे उनकी काउंसलिंग करते हैं, कैसे कन्वर्सेशन करते हैं और कैसे आप अपने पेशेंट्स की प्राइवेसी मेंटेन करते हैं। जैसे कि फर्स्ट ईयर में तो आपने बेसिक चीज़ें ही सीखी हैं कि आपको वाइटल साइन मैक्सिमम आपको मेडिसिन की तरफ, डिजीज़ की तरफ नहीं ले जाया गया। जबकि सेकंड ईयर जो है वो nursing से थोड़ा सा हट के मेडिकल की तरफ से तरफ है। उसमें है कि आपको मेडिसिन पढ़ाई जाती है और दूसरा पैथोफिजियोलॉजी पढ़ाई जाती है। डिजीज़ के बारे में बताया जाता है और उनकी मेडिसिन के बारे में बताया जाता है, जो कि मेन चीज़ है हॉस्पिटल में। सबसे पहले फर्स्ट ईयर में तो आपने ये सीख लिया कि एज एन नर्स आपको कैसे परफॉर्म करना है। सेकेंड ईयर में ये करना है कि अगर आप कोई मेडिसिन अपने पेशेंट पे अप्लाई कर रहे हैं कि आया वो राइट है, रॉन्ग है और किस वे में, वे ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, उसका रूट कौन सा है और उसकी टाइमिंग क्या है, वो सब चीज़ें आपको सेकंड ईयर में बताई जाती हैं। आपको पहले स्टडी वाइज आपकी बुक्स फार्माकोलॉजी, पैथोफिजियोलॉजी से बताई जाती है। इसके बाद उसको हॉस्पिटल में जाके आपको प्रैक्टिस करनी होती है कि जो मैंने मेडिसिन पढ़ी है आया वो उस राइट वे से अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही।
इसके अलावा जो सेकंड ईयर में फोकस किया जाता है वो है फ़िज़िकल एग्ज़ामिनेशन। सेकंड ईयर में आपको एक पेशेंट के फ़िज़िकल एग्जामिनेशन के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन दी जाती है ताकि आप अपने पेशेंट को इंडिपेंडेंटली उसकी फ़िज़िकल एग्जामिनेशन करके उसका डायग्नोज बना सकें। पैथोफिजियोलॉजी के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि पैथोफिजियोलॉजी जो सेकंड ईयर में जो मेन मेन सब्जेक्ट हैं वो मेडिसिन से रिलेटेड हैं, मेडिकल से रिलेटेड है, फार्माकोलॉजी, मेडिसिन एंड पैथोफिजियोलॉजी। इसके अलावा अब हम देख लेते हैं कि थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में भी बेसिकली जो होते हैं, अगर हम उसकी रिज़ल्ट निकालें तो वो होता है कि वो भी nursing सब्जेक्ट्स होते हैं, पीड से रिलेटेड होते हैं, स्पेसिफिक कर दिया जाता है कुछ वर्ड्स के लिए, तो वो nursing एजुकेशन के बारे में दिया जाता है। Nursing की सारी नर्स, nursing एथिक्स जो मेन चीज़ है, कम्युनिटी हेल्थ nursing समझाई जाती है कि हमें एज अ नर्स कम्युनिटी में कैसे रोल प्ले करना चाहिए। तो इसलिए अगर आप
बी एस एन का मतलब यही है कि पाकिस्तान में एजुकेटेड नर्स को इंट्रोड्यूस कराना। अगर आप फोर्थ ईयर में अपनी स्टडी के साथ साथ अपनी प्रैक्टिस को अप्लाई करते रहते हैं तो आप बहुत अच्छी नर्स बन सकती हैं। अपनी प्रैक्टिस आपकी स्टूडेंट लाइफ से ही बहुत अच्छी होगी। इंटर्नशिप में आपकी प्रैक्टिस पॉलिश हो जाएगी और आप आप अपने वर्क को अच्छे तरीके से अप्लाई कर सकेंगे। मेरी ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए थी जिनको नहीं पता कि स्टूडेंट्स जब स्टूडेंट लाइफ में होते हैं बी एस एन स्टूडेंट तो वो क्या क्या अपना हॉस्पिटल में वर्क परफॉर्म करते हैं। फर्स्ट ईयर में उनको बेसिक चीज़ें कराई जाती हैं, सेकंड ईयर में उनको मेडिसिन डिजीज़ की तरफ लेके जाया जाता है, सेकंड ईयर और फोर्थ ईयर में उनकी प्रैक्टिस को मज़ीद पॉलिश किया जाता है एज अ नर्स। तो इसलिए मेरा ये मकसद था कि तमाम स्टूडेंट को पता चल जाए कि उनके स्पेसिफिक एस ओ पीज़ क्या हैं, वो कैसे कैसे हॉस्पिटल में।